नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों मैं हूं anuj Mishra और हम लोग इस चैनल पर बेसिकली महाद्वीपों की एक श्रृंखला कर रहे हैं। उसी दिशा में आज का जो पांचवा महाद्वीप है उसका नाम है Europe. Europe के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे और देखेंगे वहाँ से कौन-कौन से प्रश्न आपके एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण हैं, साथ ही साथ वहाँ पे कौन-कौन सी अवधारणाएं आपको समझने की आवश्यकता है। ठीक है, तो देखते हैं Europe महाद्वीप। बेसिकली Europe महाद्वीप क्षेत्रफल की दृष्टि से ये छठा स्थान रखता है विश्व में। ठीक है, सातों महाद्वीप में इसका कौन सा स्थान है? छठवां स्थान है। ठीक है, इसे महाद्वीपों का महाद्वीप और प्रायद्वीपों का महाद्वीप भी कहते हैं। क्यों कहते हैं, आइए हम लोग समझते हैं। पहले हम लोग चलते हैं महाद्वीप की तरफ। तो ये एक छोटा सा मैप है जो मैं आपको दिखाने का प्रयत्न कर रहा हूँ। इसे प्रायद्वीपों का महाद्वीप भी कहते हैं और ये पूर्णतः किसमें स्थित है? उत्तरी गोलार्ध में स्थित है और ये उत्तरी गोलार्ध का सबसे छोटा महाद्वीप है जो प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप भी कहलाता है। देखिए क्यों कहलाता है, पहले ये समझिएगा प्रायद्वीप होते क्या हैं। तो पृथ्वी का एक ऐसा कोई खंड जिसको तीन तरफ से पानी घेरता है, याद रखिएगा, पृथ्वी का एक ऐसा कोई सा खंड जिसको तीन तरफ से पानी घेरता है प्रायद्वीप कहलाता है। या देश का कोई खंड जिसको तीन तरफ से पानी घेरता है प्रायद्वीप कहलाता है। भारत के संदर्भ में बात करोगे तो नीचे वाला जब आपने दक्षिण भारत का, दक्षिण भारत की तरफ जब आप गए होंगे, तरफ जब आप गए होंगे तो आपने देखा होगा कि नीचे का जो पार्ट है भारत का वो तीन तरफ से उसमें पानी घेरता है। पश्चिम की तरफ है अरब सागर, पूरब की तरफ है बंगाल की खाड़ी और नीचे की तरफ है हिंद महासागर। तीन तरफ से पानी घिर रहा है, इसलिए दक्षिण भारत को प्रायद्वीपीय भारत की भी संज्ञा दी जाती है। यहाँ पे देखोगे तो देखिएगा ये वाला जो पार्ट है इसको तीन तरफ से पानी घिर रहा है, ये वाला पार्ट को देखिए तीन तरफ से पानी, यहाँ वाले पार्ट को तीन तरफ से पानी, यहाँ पे देखिए ऐसे बहुत सारे पार्ट हैं जिसको तीन तरफ से पानी आपको स्थल को घेरते हुए दिखेंगे, यानी कि जो स्थल है उसके तीन तरफ से क्या है, जल है। तो यहाँ पे बहुत सारे आपको प्रायद्वीप देखने को मिलते हैं, इसलिए इसे प्रायद्वीपों का महाद्वीप भी कहते हैं। ठीक, यहाँ पे सबसे प्रमुख विशेषता क्या है, इसके उत्तरी भाग में देखोगे तो आपको यहाँ से एक लाइन दिखेगी ऊपर की तरफ जो कहलाता है आर्कटिक सर्कल। ठीक, इसके ऊपर बेसिकली उच्च अक्षांशों में जाओगे तो आपको वनस्पतियों के क्रम में देखोगे, यहाँ पे आपको कुछ वनस्पतियां देखने को मिलती हैं जो क्या कहलाते हैं, टैगा वन कहलाते हैं, और इनके ऊपर क्या कहलाते हैं, टुंड्रा वन कहलाते हैं। हम अभी आगे देखेंगे, फिलहाल आप इतना समझ लीजिएगा। ठीक, आगे देखते हैं क्या पॉइंट्स है। क्षेत्रफल की दृष्टि से इसका छठवां स्थान है, अभी मैं बता चुका हूं आपको। Europe तीन ओर से महासागर से घिरा है। कौन कौन से महासागर हैं? इसके ऊपर वाले पार्ट पे जब आप जाओगे तो यहाँ पे आपको सागर, जो महासागर देखेगा बेसिकली उसका नाम है आर्कटिक महासागर। यहाँ पे इसके पश्चिम वाले पार्ट पे जब आप आओगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा उत्तरी अटलांटिक महासागर। ठीक, और यहाँ पे नीचे की तरफ आओगे, यहाँ पे दिखेगा आपको भूमध्य सागर।
ठीक, Europe के दक्षिण में आपको इस वाले इधर की तरफ आपको अफ्रीका दिखेगा और इधर पूर्वी और दक्षिणी वाले एरिया में आपको यहाँ पे एशिया दिखेगा। यानी कि हम कह सकते हैं Europe अफ्रीका से जल संधि के माध्यम से और Europe एशिया से बहुत सारी संधियों के माध्यम से अलग होता है, जिसमें पर्वत भी हैं, नदियां भी हैं, आपके बेसिकली यहाँ पे कैस्पियन जैसे सागर भी हैं। ठीक है, अभी देखें कौन-कौन सी स्थल संधि और जल संधि के माध्यम से एशिया से अलग होता है और किस जल संधि के माध्यम से वो अफ्रीका से अलग होता है। तो देखते हैं हमने कौन-कौन से पॉइंट्स यहाँ पे नोट किए हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ ये हमारे साथ लिखते जाइएगा और आप इनको याद भी करिएगा। ठीक, इसके उत्तर में आर्कटिक महासागर, पश्चिम में अटलांटिक महासागर और दक्षिण में भूमध्य सागर है। ये मैंने आपको पूरी की पूरी स्थिति दिखा दी। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट देखिएगा कि पूरब में ural पर्वत है, काँकेशस पर्वत है तथा कैस्पियन सागर है। बेसिकली Europe और एशिया के मध्य में ये सारी चीजें पड़ती हैं। क्या-क्या पड़ती हैं? Europe एशिया से किसके किसके माध्यम से अलग होता है? तो यहाँ पे देखोगे ये वाली जो पर्वतमाला दिखती है आपको, ये कहलाती है आपकी ural पर्वतमाला। ठीक, और यहाँ पे जो पड़ेगी इस वाले पार्ट पे आके आपको, ये कहलाती है आपकी काँकेशस पर्वतमाला। तो क्या लिखा मैंने? Europe एशिया से ural पर्वत, काँकेशस पर्वतमाला तथा तथा कैस्पियन सागर। ये रहा आपका कैस्पियन सागर। ठीक, देखिएगा ural पर्वतमाला, फिर कैस्पियन सागर, फिर काँकेशस पर्वतमाला और फिर ये देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा काला सागर, काला सागर। तो ये पूरा देखिए पूरा का पूरा एक खंड है जो एशिया को बेसिकली किससे पृथक कर रहा है? Europe से पृथक कर रहा है। ये पूछा भी जाता है एग्जाम में। ठीक, अगले आ, आगे बढ़ते हैं। Europe अफ्रीका से जिब्राल्टर जल संधि के माध्यम से पृथक होता है। याद करिएगा जब हम लोग अफ्रीका पढ़ रहे थे तभी मैंने आपको बताया था कि अफ्रीका और Europe को पृथक करने वाली जो जल संधि है या जोड़ने वाली जो जल संधि है उसका नाम क्या है? जिब्राल्टर है। जिसके माध्यम से कौन-कौन से दो देश अलग होते थे वो अगर आपको याद हो तो आप बताइएगा। ठीक है, वो देखिए जल संधि यहाँ पे है, इस वाले पार्ट्स पे। ऊपर वाला देश है वो है स्पेन, नीचे वाला कौन सा है वो आप कम से कम बता दीजिएगा। आगे देखते हैं हम लोग, तो यहाँ पे हमने एक पॉइंट और लिखा है, Europe के पश्चिम की तरफ जो चलने वाली गर्म जलधाराएं हैं उनके बारे में चर्चा करिए। बेसिकली हमने देखा कि एक एग्जाम में एक प्रश्न पूछा गया कि Europe उच्च अक्षांशों पर स्थित होते हुए भी यहाँ पे पश्चिम की तरफ जहाज़ों का आवागमन आसानी से होता है क्यों? तो समझिएगा, उच्च अक्षांशों पर स्थित है तो कायदे में इस वाले पार्ट पे बर्फ जमनी चाहिए थी, लेकिन बर्फ नहीं जम रही है इसीलिए तो जहाज़ों का आगमन हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि नीचे की तरफ से यानी कि भूमध्य रेखा की तरफ से उत्तर की तरफ कुछ जलधाराएं आती हैं अपने साथ, कैसी?
कैसी जलधाराएं आएंगी? वो गर्म जलधाराएं। गर्म जलधाराओं के माध्यम से यहाँ की जितनी भी बर्फ़ होती है समुद्र वाली वो पिघला देती है, जिससे यहाँ पे ये पूरा पानी बन जाता है और जहाज़ों का आवागमन जो है वो सुगमता से होता रहता है। ठीक, तो आप क्या बोलेंगे कि कर्क रेखा या विषुवत रेखा के समीप से आने वाली गर्म जलधाराएं जब Europe के पश्चिमी वाले जो यहाँ पे पोर्ट हैं उनके पास आती हैं तो यहाँ पे जितनी भी बर्फ़ है उनको पिघला देती हैं, जो यहाँ पे जहाज़ों का आवागमन है वो बहुत ही सुगमता से होता रहता है। ठीक, अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं। हर एक प्रश्न, हर एक पॉइंट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यहाँ से एक प्रश्न Europe से देखा कि एग्जाम्स में पूछा गया कि स्कैंडिनेवियन देश कौन से कहलाते हैं, स्कैंडिनेवियन देश कौन से कहलाते हैं। तो यहाँ पे एक पर्वतमाला है जिसका नाम है स्कैंडिनेवियन। इनमें बेसिकली आपके प्रमुख तीन देशों में ये फैली हुई है। कौन कौन सी? नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क। ये रहा आपका नॉर्वे, ये रहा आपका स्वीडन और ये रहा आपका डेनमार्क। इस वाले पार्ट्स पे ये रहा आपका डेनमार्क। इस वाले पार्ट्स पे कौन सी फैली हुई है पर्वतमाला? स्कैंडिनेवियन पर्वतमाला फैली हुई है, इसलिए इसे क्या कहते हैं बेसिकली हम लोग इन देशों को क्या कहते हैं? स्कैंडिनेवियन देश कहते हैं। ठीक, फिर आगे एक बार फिर दूसरे परीक्षा में प्रश्न पूछा गया कि बाल्टिक राज्यों के नाम बताइए। तो ये बाल्टिक राज्य क्या है वो देखते हैं। यहाँ पे देखोगे आप आके तो यहाँ पे आपको एक सागर मिलेगा जिसका नाम है बाल्टिक सागर। इन्हीं और जिन सागरों से इन देशों की सीमा लगती है उन राज्यों को या उन देशों को हम लोग क्या बोलते हैं? बाल्टिक देश कहते हैं। वो कौन-कौन से हैं तो देखिएगा, एस्टोनिया, लिथुआनिया तथा लाटविया, यहाँ पे हैं ये तीनों। ठीक, तो ये यहाँ पे क्या कहलाएंगे? ये बाल्टिक राज्य कहलाएंगे। देखिए ये रहे। आगे देखते हैं एक और प्रश्न यहाँ से फिर पूछा गया कि वॉल्कन देशों के नाम बताइए या वॉल्कन राज्यों के नाम बताइए। तो क्या कहा गया? तो इन वाले पार्ट्स पे आओगे आप, जब यहाँ पे आओगे तो यहाँ पे आपको एक पर्वतमाला दिखाई पड़ेगी जिसका नाम है वॉल्कन पर्वत। क्या नाम है? वॉल्कन पर्वत। ये पर्वतमाला जिन देशों में फैली हुई है उन देशों को हम लोग किस नाम से जानते हैं? वॉल्कन राज्यों के नाम से जानते हैं। कौन-कौन से देश आते हैं उसमें? उसमें आते हैं Yugoslavia, Slovenia, Croatia, Bosnia, Macedonia, Bulgaria, Greece, Romania और अल्बानिया। हर एक नाम याद रख लीजिएगा क्योंकि वो कूट में तीन आंसर देगा और चौथा उसमें से कोई और देश डाल देगा और बोलेगा कि निम्नलिखित में से कौन सा बाल्टिक राज्य है या नहीं है, या कौन सा आपका बेसिकली वॉल्कन राज्य है या नहीं है, या कौन सा से इनमें से कौन सा देश स्कैंडिनेवियन देश है या नहीं है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण थे जिनके बारे में हमने चर्चा की।
अब दोस्तों एक और प्रश्न यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है britain के बारे में। तो यहाँ से कहा जाता है ग्रेट britain में कौन-कौन से राज्य हैं। तो देखिए ग्रेट britain में तीन राज्य सबसे इंपॉर्टेंट हैं, एक है स्कॉटलैंड, एक है इंग्लैंड और एक है वेल्स। इन तीनों को संयुक्त रूप से हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेट britain कहते हैं। ठीक, अब पूछा गया संयुक्त राज्य किसे कहते हैं इसमें, तो आप कह सकते हो ग्रेट britain के साथ साथ जब आयरलैंड को लगा दोगे, यानी कि ग्रेट britain में कौन-कौन से शामिल थे, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और वेल्स, और उसके साथ साथ जब आप आयरलैंड को लगा दोगे तो ये क्या कहलाते हैं, बेसिकली संयुक्त राज्य कहलाते हैं। ये इन चार राज्यों के नाम आप याद रख लीजिएगा, कम से कम तीन तो आपको याद होने चाहिए कि britain में कौन-कौन से आते हैं, स्कॉटलैंड आता है, इंग्लैंड आता है और वेल्स आता है। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग। तो दोस्तों अब हम लोग Europe के अंदर की तरफ चलते हैं और यहाँ पे कुछ पर्वतों का अध्ययन करते हैं। जब आप पर्वतों का अध्ययन कर रहे होगे तो एक चीज़ याद रखना, कुछ यहाँ पे ऐसे पर्वत हैं जो दोनों देशों की सीमा बनाने का भी कार्य करते हैं। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं स्पेन की। तो स्पेन के आप पश्चिम और दक्षिण वाले हिस्से में देखोगे आके तो यहाँ पे आपको एक पर्वत देखने को मिलेगा, एक पर्वत श्रेणी देखने को मिलेगी बेसिकली, जिसका नाम है सियरा नेवादा। ठीक, ये लिखा भी है हमने, क्या है यहाँ पे देखिएगा, लिखा भी है सियरा नेवादा, जिसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है, मुल्हासैन। ठीक, थोड़ा सा आप ऊपर बढ़ोगे तो देखोगे स्पेन के ऊपर आपको एक देश दिख रहा होगा जिसका नाम है फ्रांस। क्या नाम है, फ्रांस। तो देखिएगा स्पेन और फ्रांस को जो अलग करता है, यहां पे भी आपको एक पर्वतमाला देखने को मिल रही होगी जिसका नाम है प्रेनीज। क्या नाम है, प्रेनीज। देखिएगा हमने यहाँ पे लिखा भी है, स्पेन एवं फ्रांस को प्रेनीज पर्वतमाला अलग करती है और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो क्या है, पिको द अनेटा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग तो देखोगे बेसिकली Europe का जो सबसे मुख्य पर्वत है उसका नाम है alps. क्या नाम है, alps, जो यहाँ पे है। ठीक, ऐसा इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है alps पर्वत की, इसका नाम है mt_blank. बहुत बार पूछी गई है एग्जाम्स में। ठीक, और इसी alps के नाम से न्यूजीलैंड के एक बेसिकली पर्वत का नाम भी रखा गया था जिसका नाम है दक्षिणी alps. उसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है वो आप मुझे बताइएगा। ठीक, आगे हम लोग देखते हैं कुछ और पर्वतों के बारे में। अब देखेंगे alps पर्वत इटली व फ्रांस की सीमा को भी अलग करती है। यहां पे देखोगे, अभी आपने देखा ये वाला जो देश है उसका नाम है फ्रांस, और यहां पे इस तरफ जो है वो क्या है, इटली। यहां पे आपको एक सीमा देखेगी, सीमा देखने को मिलेगी जो क्या करती है, फ्रांस और इटली को अलग करने का कार्य करती है, जिसका नाम क्या है, हमने यहाँ पे लिख दिया है alps. अभी आपने alps पर्वत भी पढ़ा था।
ठीक, तो प्रश्न बहुत बार पूछा भी जाता है कि फ्रांस और इटली को अलग करने वाली बेसिकली पर्वतमाला का नाम बताइए, या स्पेन और फ्रांस को अलग करने वाली पर्वतमाला का नाम बताइए, तो आप देख चुके हैं। आगे देखते हैं हम लोग, तो यहाँ पे एक और मुख्य पर्वत पूछा जाता है जिसका नाम है ब्लैक फॉरेस्ट। जर्मनी में ये स्थित है। कहाँ पे? जर्मनी में। तो इस वाले पार्ट्स पे आपको एक पर्वत देखने को मिलेगा जिसका नाम है ब्लैक फॉरेस्ट। इतना पूछा जरूर जाता है ब्लैक फॉरेस्ट किस देश में स्थित है, उसका नाम क्या हो जाएगा? जर्मनी। ठीक है, और जब बात की जाए व्हाइट फॉरेस्ट कहाँ पे स्थित है तो उसका नाम आप मुझे बताइएगा, व्हाइट फॉरेस्ट कहाँ पर स्थित है। ठीक, आगे देखते हैं थोड़ा सा और। अब देखेंगे बाल्कन पर्वत के पश्चिम में। अभी हम लोगों ने बाल्कन राज्यों के बारे में बात की, तो यहाँ पे आपका, यहाँ पे आपकी बाल्कन श्रेणी थी। बाल्कन श्रेणी के पश्चिम, बाल्कन श्रेणी के पश्चिम में आपको एक और पर्वतमाला देखने को मिलेगी जिसका नाम है दिनारिक alps. क्या नाम है? दिनारिक alps. ठीक, और इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है डुर्माटोर, डुर्माटोर। ठीक, थोड़ा सा और अगला पर्वत के बारे में चर्चा करते हैं। अब देखेंगे इटली में एक महत्वपूर्ण पर्वत है जिसका नाम है एपेनाइन पर्वत। क्या है? ये रहा आपका इटली। इटली में एक पर्वत है जिसकी नाम है एपेनाइन पर्वत, और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है वो है माउंट एटना। ठीक, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखोगे Europe के पूर्व में ural पर्वतमाला है। अभी हम लोगों ने बात की तो ये देखिएगा, ये कौन सी पर्वतमाला है? ural पर्वतमाला। और इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है जो यहां पे स्थित है जिसका नाम है गोरा नरोदनाया, गोरा नरोदनाया। ठीक, मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है, एग्जाम्स में पूछी भी जा चुकी है, आप लोग याद करिएगा। अगले आगे देखते हैं, Europe के पूर्व एवं दक्षिण में कॉकेकस पर्वत स्थित है। हमने बताया भी था कि ये एशिया को पृथक करने का भी कार्य भी करती है। Europe बेसिकली एशिया से इसी पर्वतमाला के माध्यम से यहाँ पे दक्षिण की तरफ अलग होता है जिसका नाम है कॉकेकस पर्वतमाला। और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है इसका नाम है माउंट एल्ब्रुस। ये बेसिकली Europe की सबसे ऊंची चोटी भी है। ठीक, तो देखिए हमने यहाँ पे लिखा भी है, Europe के पूरब दक्षिण में कॉकेकस पर्वत स्थित है जिसकी सबसे ऊंची चोटी क्या है? माउंट एल्ब्रुस है, 5633 मीटर। ठीक, अब हम देखते हैं एक और पर्वत है जो britain में स्थित है जिसका नाम क्या है? पेनाइन पर्वत। ये देखिए आपका रहा britain, और यहाँ पे एक पर्वत है जिसका नाम क्या है? पेनाइन पर्वत। ठीक, सबसे पहले हम लोग फिर से एक बार में पर्वतमालाओं को देख लेते हैं। स्पेन के दक्षिण में सियरा नेवादा, ऊपर आपको कौन सी मिली? पिरेनीज। इटली वाले पार्ट में कौन सी? एपेनाइन। यहाँ पे Europe के बीचों बीच में क्या है आपका बेसिकली? alps. यहाँ पे आपकी कौन सी है? अभी बताया था बाल्कन। जर्मनी में कौन सी है? ब्लैक फॉरेस्ट। यहाँ पे कौन सा है? इस तरफ पूर्वी तरफ ural. यहाँ पे कौन सी है? कॉकेकस। और आपकी यहाँ पे कौन सी है? britain में प्रेनाइन। और इन वाले यहाँ पे कौन सी है? इन वाले में नॉर्वे वाले क्षेत्र में scandenvian. ओके, ये थे Europe के मुख्य पर्वत। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ की प्रमुख नदियों के बारे में। तो बेसिकली आप सभी को पता होगा Europe की सबसे बड़ी जो नदी है यानी कि लंबी नदी जो है वो है वोल्गा, जो रूस से प्रवाहित होती है और caspian सागर में गिरती है। याद रखिएगा, पहले आपको एक चीज मैं और बता दूं कि जो आपका रूस है वो दो महाद्वीपों में स्थित है। कौन कौन से में? एक आपका उसका आधा पार्ट जो है वो एशिया महाद्वीप में और आधा पार्ट जो है वो किस महाद्वीप में है? Europe महाद्वीप में है। यहीं से एक नदी निकलती है जिसका नाम है वोल्गा, और वो नदी ऐसे होते हुए नीचे की तरफ आती है और caspian सागर में, ये देखिए इस तरफ caspian सागर में गिरती है और ये लंबाई की दृष्टि से Europe की कैसी सबसे बड़ी नदी है। ठीक, दूसरी यहाँ की प्रमुख नदी के बारे में बात करें तो वो लिखी है मैंने यहाँ पे डेन्यूब नदी। ये देखिए Europe की दूसरी सबसे लंबी नदी है जिसका उद्गम जर्मनी में से होता है। इसका बेसिकली जो उद्गम है वो जर्मनी में से होता है। और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ भी है Europe में सर्वाधिक ये दस देशों से होकर बहने वाली नदी है और इस नदी के तट पर चार राजधानी स्थित हैं। कितनी राजधानी स्थित हैं? चार राजधानी स्थित हैं। वो राजधानी कौन-कौन सी हैं देखिएगा, यहाँ पे मैंने नाम भी लिखा हुआ है। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट, सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड, स्लोवाकिया की राजधानी ब्रातिस्लावा। तो ये चार राजधानी यहाँ पे स्थित हैं। फिर से देख लीजिए, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना, हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट, सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड और स्लोवाकिया की राजधानी ब्रातिस्लावा। ठीक, और इन चार राजधानियों से होकर ये कहाँ पे गिरती है जाके? काला सागर में। ये रहा आपका काला सागर। ठीक, यहाँ पे आके ये नदी गिरती है आके। आगे देखते हैं हम लोग और नदी, प्रमुख नदियों के बारे में। तो यहाँ पे देखिएगा दो ऐसी नदियां हैं, नीस्टर एवं डॉन, जो बेसिकली काला सागर में गिरती हैं। पचासनों बार ये प्रश्न पूछा गया है कि नीस्टर एवं डॉन नदियां किस सागर में गिरती हैं। तो देखिए ये रहा आपका काला सागर, इस काले सागर में ही ये गिरती हैं आके। ठीक, आगे देखते हैं अगली नदी के बारे में। तो यहाँ पे लिखी है पो नदी। ये पो नदी जो है वो इटली की प्रमुख नदी है। कहाँ की? इटली की प्रमुख नदी है। और इसकी तुलना भारत की किससे की जाती है? गंगा नदी से की जाती है, इसलिए इस नदी को इटली की गंगा कहते हैं। और ये जो नदी है वो किस सागर में गिरती है? एड्रियाटिक सागर में गिरती है। और आप एड्रियाटिक सागर देखने के क्रम में आओगे तो ये इटली के बेसिकली पूरब और उत्तर वाले पार्ट पे देखने को मिलेगा। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग अगली नदी। तो यहाँ पे एक और नदी लिखी है हमने, टाइबर नदी। ये भी इटली की कैसी? इटली की सबसे प्रमुख नदी है। और, और इसी नदी के तट पर सबसे प्रसिद्ध नगर इटली का, इटली की राजधानी भी है, रोम स्थित है। पचासनों बार दोस्तों ये प्रश्न पूछा गया कि रोम किस नदी के किनारे स्थित है, तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? टाइबर नदी।
अगली नदी के बारे में बात करें तो जिसका नाम है सीन नदी। सीन नदी बेसिकली फ्रांस की प्रमुख नदी है और English_channel में गिरती है। किस चैनल में गिरती है? English_channel में गिरती है। अभी आगे हम इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। बेसिकली आप लोग जान लीजिएगा चैनल होता क्या है। तो बेसिकली जल संधि का बड़ा रूप ही क्या कहलाता है? चैनल कहलाता है। ठीक, तो ये क्या है? चैनल है। यहाँ पे कौन सी नदी गिरती है? सीन नदी गिरती है और फ्रांस की सबसे महत्वपूर्ण नदी है। और इसी नदी पर फ्रांस का सबसे महत्वपूर्ण नगर जिसका नाम क्या है? पेरिस, वो स्थित है। ठीक, तो ये रही आपकी यहाँ से सीन नदी। ठीक, अगली नदी के बारे में चर्चा करते हैं। अब देखिए आके हम बात करते हैं राइन नदी की। बेसिकली alps माउंटेन पे ही लगभग स्विट्जरलैंड आपका स्थित है और यहीं से नदी का उद्गम होता है जिसका नाम है राइन नदी। यह नदी जो है वो जर्मनी, फ्रांस व नीदरलैंड से प्रवाहित होते हुए उत्तरी सागर में गिरती है। कहाँ पे गिरती है? उत्तरी सागर में। और ये रहा आपका, देखोगे आके, ये बेसिकली ऐसे होते हुए आती है और ये रहा आपका उत्तरी सागर। ठीक, इस नदी का नाम क्या है? राइन नदी है। बेसिकली इसी नदी के माध्यम से सर्वाधिक जहाज वगैरह गुजरते हैं, इसीलिए Europe की सर्वाधिक इसका जो मार्ग है वो कैसा है? व्यस्ततम मार्ग है, व्यस्ततम जल मार्ग है। ठीक, आगे देखते हैं, इस नदी को कोयला नदी भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? कि इसके आसपास कोयला वगैरह का सर्वाधिक क्षेत्र है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं? कोयला नदी भी कहते हैं। पूछा भी जाता है दोस्तों, कोयला नदी किसे कहते हैं? राइन नदी को कहते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं हम लोग, तो इसी नदी के मुहाने पर आपको एक बंदरगाह देखने को मिलेगा जो नीदरलैंड का सबसे प्रमुख बंदरगाह है, जिसका नाम है रॉटरडम बंदरगाह। ठीक, और ये विश्व का सबसे कैसा है? सबसे व्यस्त बंदरगाह है। ये भी जो पॉइंट है वो आप याद कर लीजिएगा। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग, तो ये Europe की प्रमुख नदियां थीं। अब हम बात करते हैं Europe की प्रमुख झीलों के बारे में। तो यहाँ पे दो ही तीन प्रमुख झीलें हैं। पहले आप ये जान लीजिएगा कि Europe का जो फिनलैंड देश है उसे झीलों का क्या कहते हैं हम लोग? देश कहते हैं। और ये रहा आपका फिनलैंड। ठीक, इसे क्या कहते हैं? झीलों का देश कहते हैं। आगे देखते हैं हम लोग, एक झील है सबसे प्रमुख, लदोगा झील, जो बेसिकली रूस में स्थित है और ये Europe की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। रूस का मेरा तात्पर्य हुआ पश्चिमी रूस जो Europe का पार्ट है वहां पे ये स्थित है और ये Europe की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ओनेगा झील भी कैसी है? मीठे पानी की झील है, वो भी यहाँ पे स्थित है। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं आके अब हम लोग जल संधियों के बारे में। यहाँ पे सबसे ज्यादा जल संधियां पूछी जाती हैं, देख लीजिएगा। फ्रांस और britain के मध्य में डोवर जल संधि है। ये रहा आपका फ्रांस और ये रहा आपका britain, इसके मध्य में एक जल संधि है जिसका नाम है डोवर जल संधि।
और यहीं पे देखोगे फ्रांस के उत्तर में आपको एक चैनल और देखने को मिलेगा जिसका नाम है English_channel. और आप सभी लोग मुझे एक प्रश्न का उत्तर दीजिएगा, English_channel को पार करने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? ठीक, आगे देखते हैं हम लोग, हमने बोला भी आपको English, English_channel, English_channel France के उत्तर में स्थित है। ठीक, इंग्लैंड, अगला पॉइंट, अगला पॉइंट देखिएगा, इंग्लैंड एवं आयरलैंड के मध्य में सर जॉर्ज चैनल स्थित है। कहाँ पे बात की जा रही है? इंग्लैंड और आयरलैंड के मध्य में क्या है? सर जॉर्ज चैनल स्थित है। ठीक, ये आपका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। तो दोस्तों ये थी यहाँ की प्रमुख कुछ जल संधियां। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में। जब महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ के कुछ देखोगे आके, ये था प्राकृतिक वाला भाग जो हमने देखा। अब हम लोग कुछ यहाँ के महत्वपूर्ण जो फैक्ट्स हैं वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ से एक प्रश्न आता है आपका घास के मैदान के बारे में। तो आप सभी को पता है कि जब मकर रेखा के आप दक्षिण में चले जाइएगा या कर्क रेखा के उत्तर में चले जाइएगा और वहाँ पे पाए जाने वाले जितने भी घास के मैदान होंगे वो सब शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान कहलाते हैं। तो आप सभी को पता है Europe भी लगभग कर्क रेखा के क्या है, उत्तर में स्थित है। कर्क रेखा में, कर्क रेखा के उत्तर में स्थित होने का ये मतलब हो गया कि यहाँ पे पाए जाने वाले जो भी घास के मैदान होंगे वो सब कैसे होंगे, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान होंगे। तो Europe में बेसिकली पाए जाने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान क्या कहलाते हैं, stapies कहलाते हैं। और जब यही घास के मैदान आपके स्पेशल देश में पूछे जाए हंगरी में, तो वहां पे ये पाए जाने वाले क्या कहलाते हैं, पुस्टास कहलाते हैं। ठीक, ये यहाँ पे दो घास के मैदान सबसे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। हंगरी में पूछा जाए तो पुस्टाज और संपूर्ण Europe में पूछा जाए तो stapies. अब यहां से एक और प्रश्न देखिएगा, उत्तर सागर और बाल्टिक सागर को मिलाने वाली नहर का नाम बताइए। कौन कौन से सागर? ये रहा आपका नॉर्थ सागर और ये रहा आपका बाल्टिक सागर। यहाँ पे एक नहर है छोटी सी, इसको मिलाने वाली नहर का नाम बताइए। इस नहर का नाम है कील नहर। क्या नाम है? कील नहर। देखिए हमने यहाँ पे लिखा भी हुआ है। ठीक, अगला पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण पूछा भी जाता है कि जर्मनी का रूर प्रदेश किसे कहते हैं और जर्मनी का रूर प्रदेश किसके लिए फेमस है। तो आप याद रख लीजिए जर्मनी का जो रूर प्रदेश है वो कोयला उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और यहाँ से जब राइन नदी होकर निकलती है इसीलिए उसे कोयला नदी भी कहते हैं। ठीक, अगला पॉइंट, फ्रांस जो है वो Europe का दूसरा सबसे बड़ा लोहा उत्पादक क्षेत्र है और यहाँ पे लॉरेन नामक जो खान है वो लोहे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। क्या बोला? फ्रांस Europe का दूसरा सबसे बड़ा लोहा उत्पादक क्षेत्र है और यहाँ पे लॉरेन खान है वो लोहे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। आगे बात करते हैं, देखिएगा यूक्रेन का जो डोनेस्क क्षेत्र है वो बेसिकली कोयला उत्पादक क्षेत्र है।
यूक्रेन का क्या डोनेस्क जो क्षेत्र हुआ वो किसके लिए फेमस हुआ? कोयला के लिए फेमस हुआ। देखिए इस तरीके के जब भी प्रश्न पूछे जाते हैं तो कूट में पूछे जाते हैं कि कौन सा क्षेत्र किसके लिए फेमस है, इसलिए इन पॉइंट्स पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिएगा और मैं उन्हीं पॉइंट्स को लेके आया हूं जो एग्जाम्स की दृष्टि के लिए सबसे महत्वपूर्ण हैं। आगे बात करते हैं, इंग्लैंड में एक क्षेत्र है जिसका नाम है लंकाशायर। ये बेसिकली सूती वस्त्र के उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। ठीक है दोस्तों, आगे अब एक और यहां से प्रश्न पूछा जाता है कि फ्रांस और जर्मनी के मध्य की रेखा को क्या कहते हैं? तो फ्रांस और जर्मनी के मध्य की रेखा को देखिए, ये रहा फ्रांस और ये रहा जर्मनी के मध्य की रेखा को हम लोग क्या कहते हैं? मैग्नेट रेखा कहते हैं, मैग्नेट रेखा कहते हैं। ठीक, आगे देखिएगा, फ्रांस का टुलूज क्षेत्र जो है वो विमान उद्योग के लिए कैसा है? विश्व प्रसिद्ध है। ठीक, अगला पॉइंट देखते हैं हम लोग। अब हम लोग बात करेंगे यहाँ के कुछ ज्वालामुखियों के बारे में जो महत्वपूर्ण, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब हम बात करें यहाँ के प्रमुख ज्वालामुखियों के बारे में जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। सबसे पहले हम लोग देखते हैं stramboli. तो ये बेसिकली एक पर्वत का उदाहरण है, एक सक्रिय ज्वालामुखी पर्वत है जो भूमध्य सागर में स्थित है। यहाँ वाले पार्ट पे ये क्या है? स्थित है, इटली वाले पार्ट में। आगे बढ़, आगे बात करते हैं, इसे भूमध्य सागर का प्रकाश पुंज कहते हैं। देखिए दोस्तों क्या होता है, इसमें उद्गार होता रहता है। जब इसके टॉप पे उद्गार होता रहेगा तो वहां से आग वगैरह भी क्या होती है, लगभग निकलती रहती है और इसके कारण भूमध्य सागर में लगभग प्रकाश बना रहता है, इसलिए इसे भूमध्य सागर का प्रकाश पुंज कहते हैं। और आप लोग बताइएगा कि एशिया का प्रकाश पुंज किसे कहते हैं। ठीक, आगे बात करते हैं हम लोग एट्रा नामक ज्वालामुखी की। ये भी कहाँ पे स्थित है? इटली में स्थित है। ठीक, अगली बात करते हैं हम लोग विसुवियस नामक ज्वालामुखी की। ये भी इटली में एक बेसिकली ज्वालामुखी पर्वत है और ये क्या है, एक प्रकार का प्रसुप्त ज्वालामुखी है। बेसिकली ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका एक्टिव वॉल्केनो, एक होता है आपका डोरमेंट वॉल्केनो, एक होता है आपका डेड वॉल्केनो। कैसा? एक्टिव आपका, फिर दूसरा कैसा हो गया डोरमेंट, तीसरा को क्या हो गया डेड, यानी कि सक्रिय ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी और मृत ज्वालामुखी। ये किस प्रकार का उदाहरण है? सुसुप्त ज्वालामुखी का उदाहरण है, अर्थात यहाँ से पिछले दस हजार वर्षों से उद्गार तो नहीं हुआ है, लेकिन आगे होने की संभावना है। सक्रिय ज्वालामुखी कैसे होते हैं? जिनमें लगभग उद्गार होता रहता है। और मृत ज्वालामुखी कैसे होते हैं? जिनमें पिछले दस हजार वर्षों से कोई भी उद्गार ना हुआ हो और आगे होने की संभावना ना हो। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग। बेसिकली आइसलैंड में भी एक सक्रिय ज्वालामुखी स्थित है जिसका नाम है हेक्ला वल्लाकी।
ठीक, ये यहां से सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट है, आप इसे याद कीजिएगा। आगे, आइसलैंड की राजधानी क्या है? रेक्जाविक है। हमने आपको बताया भी था कि विश्व की सबसे उत्तरतम राजधानी का नाम बताइए। हमने आपसे पूछा भी था कि विश्व की सबसे उत्तरतम राजधानी का नाम बताइए, तो उसका ना क्या नाम होता है? रेक्जाविक। और जब आप बात करोगे विश्व की सबसे दक्षिणतम राजधानी का नाम बताइए, तब वो न्यूजीलैंड की राजधानी हो जाती है वेलिंगटन। विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राजधानी का नाम अब आप लोग बताएंगे और ये मैं आपको पढ़ा भी चुका हूं। तो दोस्तों Europe के कुछ ये प्रमुख तथ्य थे जिनके बारे में हमने चर्चा की। ये केवल हमने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा, हमने इसमें कोई विस्तृत बारे में बात नहीं की, केवल वही पॉइंट्स आपको दिए जो एग्जाम्स की दृष्टि के लिए महत्वपूर्ण है।